इस शोत्र कहता है, Meditator knows that he is what he wants to become. There is nothing separate from him. ध्यानी यह जानता है कि वो वही है जो वो होना चाहता है. कुछ भी उससे अलग नहीं है. यह जीवन के अंतर समन्धित समझ से उपदा हुआ बोध है. जो इंटर कनेक्टेट विजडम है जीवन की उससे उपजा हुआ बोध है. कि जो वो होना चाहता है वो है. इस बात को महसूस करना बड़ा आवश्यक है. जैसे अनेक बार में यह बात कह चुका हूँ. कि पहला कदम ही अंतिम कदम है. पहला कदम अंतिम कदम इसलिए है क्योंकि पहले कदम में ही अंतिम कदम सामिल है. जीवन इतना अलग थलग नहीं है. सुत्र यही कह रहा है कि वो जानता है कि वो किसी भी जीवन की वेवस्था से अलग नहीं है. तो जिसको हम मंजल समझते हैं वो मार्ग में शामिल होती है. यूँ देखा जाए ये सुत्र जीवन सैली भी है और एक कुझी भी है कि जो होना चाहता है व्यक्ति जब उसको महसूस करने लगता है कि वो है तो उसका जीवन बदल जाता है. अगर कोई बोध को उपलब्द होना चाहता है, उदाहरंड के लिए इसको देखें, तो उसको ये बात देखनी पड़ेगी अपने अंदर कि ये बोध तो अभी भी है उसके अंदर, कहीं छुपा होगा, वो नहीं देख पा रहा होगा, लेकिन वो होगा, वो होगा इसलिए तो बाद में प्रकट होगा, तो जहां वो होना चाहता है ध्यानी, वहां अपने आपको देखता है, ये चीज, ये कुझी, उसकी यात्रा को अलग ही सक्ति और अलग ही गतिशीलता दे देती है, क्योंकि आम बिक्ति क्या करता है, कि जहां वो होना चाहता है, या जो होना च उसके बीच बड़ा फासला महसूस करता है और उसको लगता है ऐसा ऐसा करेंगे तो ऐसा ऐसा होगा ऐसा नहीं कर पाएंगे तो ऐसा नहीं हो ध्यानी सीधे उससे संयुक्त हो जाता है उससे जुड़ जाता है अपने मंजिल से अपने लक्षे से और ये विज्वलाइजेशन भी बनता है उसका, उसकी कलपना भी बनती है और ये उसका भोध भी बनता है और दोनों चीजे मिलकर एक दिन उसके भीतर वो खिलावट भी लेकर आती है जो अप एक शिक थी, जो वो चाह रहा था, जो वो होना चाह रहा था लेकिन जो होना चाह रहा है उसको पहले ही अपने भीतर देखना आवश्यक है और यह देखा जा सकता है क्योंकि कुछ भी अलग नहीं है एक कली जो फूल बनेगी कुछ समय बाद वो फूल इस कली में अभी भी सन्हित है वो फूल अभी भी ऐस कली में अपनी संवावना के रोक में बंद है तबी तो फूल बनेगा तो उस कली के अंतरमन में ये बात हो सकती है कि वो फूल है जो उसको होना है वो अभी भी वही है ये अवस्था का केवल भेड है तो ध्यानी के लिए देखा जाए इससे बड़ा आश्वस्त होने का और बिंदु क्या हो सकता है कि उसको जहां कहीं भी होना है वो कली की तरह जानता है कि वो सम्भावना उसके अंदर बंद है खुल जाएगी एक दिन लेकिन इतना अलगाव नहीं है कि वो इतना दूर है कि वो पता नहीं कैसे होगा नहीं होगा इसलिए हर साधक को ये बात इसमान रखनी होती है प्रत्य एक बुद्ध ने दोराई है ये बात मैं भी उसको निरंतर कहता हूँ कि तुम अभी ही बुद्ध हो तुम अभी ही परिपूर्ण हो लोगों को लगता है ऐसे कैसे है हमें तो कुछ पता नहीं चला है कली को भी कहां पता चलता है कि उसके बीतर फूल सामिल है इसी तरह से हर व्यक्तिक के बीतर बोध सामिल है वो मंजिल उसके मार्ग में सामिल है उसको इस आश्वासन और इस आस्था के साथ चलना है और निशित ही ये आश्वासन ये आस्था उसके जीवन को बिलकुल बदलती है क्योंकि अब उसका उठना, बैठना, चलना, उसके जीवन के सारे क्रिया कलाब सामाने नहीं रह जाते क्योंकि वो जानता है कि जो होना है, जो वो होना चाहता है, वो अभी भी विद्यमान है तो उसको सहजना है, संभालना है, सीचना है, उसका ध्यान रखना है समय की बात है अभी की अवस्था यही आवस्थक है अस्तित्व में तो यह अवस्था है जल्दी ही दूसरी अवस्था भी खुलेगी जल्दी ही वो अवस्था भी प्रकट होगी तो यह बड़ा ही आस्था का विशय है और समझ का भी विशय है जो ध्यानी के जीवन में शामिल रहता है और उसके जीवन को पूरी तरे रुपांतरित करता रहता है बाल रहता है जो तर लुप अनौशन को अनौशन को तरे है